हेलो फ्रेंड, आप सभी को टी एस एन टेक्नोलॉजी में स्वागत है। तो आज का जो मेरा टॉपिक होगा वो दस शॉर्ट क्वेश्चन लेकर आए हैं सी I T S और एंट्रेंस एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं और वेल्डर ट्रेड के लिए बहुत ही मुख्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि 22 का एग्जाम में पूछे जाएगा। तो आप लोग मेरे चैनल पर जो जो नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि इस तरह का वीडियो आप सभी के पास पहुंचे। और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा सब्सक्राइब करके, ताकि नोटिफिकेशन पहुंचता रहे आप सभी के पास। तो आज हम क्वेश्चन लेके नहीं आने का कारण मेरा यही है कि मेरा तबीयत बहुत ही ख़राब हो गया, अचानक बिगड़ गया, तो इस कारण से हम नहीं आ पा रहे हैं। एक वीडियो भी डाले थे, गए थे, आप लोग देखे होंगे कलकत्ता। तो इस तरह से मेरा तबीयत अभी ठीक नहीं हुआ है, लगभग दस दिन और लग सकता है। तो आप हमें माफ़ कीजिए क्योंकि दस दिन से हम क्लास लेके नहीं आ पाए, आज क्लास लेके आए हैं। तो चलते हैं आगे, वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप सभी से यही निवेदन है मेरा कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करवा दीजिएगा थोड़ा, और स्टेटस में अपना हर कोई लगाइए ताकि वीडियो देखे सब कोई, क्योंकि ITI का हर कोई तैयारी नहीं करवा सकता है। तो चलते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे कि ऑक्सीएसिटिलीन की, क्या इसमें क्वेश्चन क्या पूछा गया है। लाइक कर दीजिए, और बहुत ही ज़्यादा लाइव आ रहे हैं आप सभी के बीच, थोड़ा तबीयत ठीक हो जाना हो जाने दीजिए, उसके बाद चलते हैं आगे और बात करते हैं आज ऑक्सीएसिटिलीन की। तो पहला क्वेश्चन जो मेरा है, किसी ऑक्सीएसिटिलीन में में दूसरा कम्युनिकेशन कहाँ पर होता है? दूसरा कम्युनिकेशन कहाँ पर होता है ऑक्सीएसिटिलीन में? तो ये कहाँ होता है? लो के बाहरी हिस्से में, सबसे गर्म बिंदु पर, आंतरिक शंकु में, नोजल में। तो बोल रहा है कम्युनिकेशन बोल जो बोल रहा है, ये बोलने का कारण यही है कि जो कम्युनिकेशन होता है कहाँ होता है ऑक्सीएसिटिलीन में? तो ये बाहर में लगा हुआ होता है, जैसे कि ये नोजल होता है, ऐसे करके होता है, ऐसे होता है, यहाँ पर ऐसे एक लगा हुआ था, यहाँ नोजल तो इस जगह पर बाहरी हिस्से में लगा हुआ होता है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं लो बाहरी हिस्से में लगा हुआ था कम्युनिकेशन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। तो देखते चलते हैं आगे वीडियो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि कास्ट आयरन की ब्रॉन्ज वेल्डिंग करने के लिए उचित फिलर रॉड कौन सी है। बोलता है जो होता है कास्ट आयरन को वेल्डिंग करने के लिए, कास्ट आयरन जो होता है उसको वेल्डिंग करने के लिए, वेल्डिंग करने के लिए कौन सा फिलर रॉड का प्रयोग किया जाता है? उचित फिलर रॉड मतलब अच्छा फिलर रॉड कौन सा होता है? ब्रास होता है, सिलिकॉन ब्रॉन्ज होता है, मैग्नीशियम ब्रॉन्ज होता है, या सुपर सिलिकॉन कास्ट आयरन सबसे अच्छा होता है। तो इस प्रकार जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सिलिकॉन ब्रॉन्ज, आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अब इस क्वेश्चन में बोला गया है कि कास्ट आयरन को ब्रॉन्ज वेल्डिंग करते समय बेस मेटल को डैश तापक्रम तक गर्म किया जाता है। कास्ट आयरन को वेल्डिंग करते समय मेटल को किस ताप तक गर्म किया जाता है, मतलब कितना सेंटीडिग्री तक उसको गर्म किया जाता है वेल्डिंग करने के लिए कास्ट आयरन को। तो इसका जो देखते हैं ऑप्शन दिया हुआ है उसमें तीन सौ, छः सौ पचास, एक हज़ार, तेरह सौ। तो ब्रॉन्ज को जो कास्ट आयरन हो, कास्ट आयरन को जो, कास्ट आयरन को मतलब ब्रॉन्ज वेल्डिंग करते समय मेटल को कितना तापक्रम पर गर्म किया जाता है, क्वेश्चन ही है। तो देखिए कास्ट आयरन जब भी दिया रहेगा तो कास्ट आयरन का जो गलनांक होता है वो छः सौ पचास होता है। छः सौ पचास बी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा छः सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन में देखते हैं क्या पूछा गया। इस क्वेश्चन में पूछा गया सिलेंडर में अत्यधिक उच्च दाब पर एसिट्रीन को संग्रहित करने के लिए किस माध्यम आवश्यकता होती है। सिलेंडर को जो, जो सिलेंडर होता है, इस सिलेंडर होता है, इस सिलेंडर में जो भरा हुआ होता है तो दी मतलब कौन कितना किस मतलब दाब पर जो संग्रहित करता है, किस दाब पर संग्रहित किया जाता है। तो इसका ऑप्शन दिया हुआ है जल, एसीटोन, केरोसिन तेल, पेट्रोलियम जेल। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आपका तो राइट आंसर हो जाएगा। एसीटोन से जो उसका सिलेंडर होता है अत्यधिक दाब का बना होता है एसीटोन से, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन में नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है विभवांतर का मात्रा क्या है। आप लोग विभवांतर ऐसा नहीं है कि नहीं देखे होंगे, और नहीं देखे होंगे तो आपका इमेज डाल देंगे, आप लोग देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया देंगे। तो अभी देखिए विभवांतर का मात्रक है, विभवांतर का मात्रा कौन सा है, वोल्टेज है, वाट है, जूल है, एम्पियर है। तो विभवांतर का जो मात्रा होता है वो वोल्ट होता है। ऑप्शन नंबर ये इधर राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो मेरे चैनल पर जो जो नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में इसमें दो क्वेश्चन आ गया है। अच्छा कोई बात नहीं, दो क्वेश्चन आ गया है तो दोनों सॉल्व करेंगे। बोल रहा है इसमें समवाय आर्क वेल्डिंग का दोष है। समवाय आर्क वेल्डिंग का दोष क्या है? समवाय आर्क वेल्डिंग एस यू भी देगा तो एस यू बी दे देता है, इसका डायरेक्ट दे देगा तो उसका एस हो जाए समवाय आर्क वेल्डिंग, ठीक है। तो समवाय आर्क वेल्डिंग जो होता है, ओ सॉरी एस ये हर डब्लू दे देगा, ठीक है, एस ए डब्लू दे देगा। तो एस ए डब्लू का फॉर्म होता है क्या, समवाय आर्क वेल्डिंग, हम एस यू बोल दिए, सॉरी, एस ए डब्लू समवाय आर्क वेल्डिंग होता है। तो जो समवाय आर्क वेल्डिंग का दोष है, समवाय आर्क वेल्डिंग का दोष क्या होता है तो उसके बारे में जानेंगे। तो उसका दोष क्या होता है, पेनिट्रे पेनिट्रेशन की कमी, मेटल में पिघलना, वेल्ड मेटल में स्लैग, डी नंबर है उपयुक्त में सभी। तो अड़तीस नंबर का जो क्वेश्चन का आंसर होगा क्या होगा, तो उसका जो राइट आंसर होगा पेनिट्रेशन की कमी तो होगा नहीं समवाय आर्क वेल्डिंग में, मेटल की पिघलना भी तो ये दोनों होगा ही नहीं, तो ये क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, वेल्ड मेटल में स्लैग जमना यह समवाय आर्क वेल्डिंग में होता है, इसका यही दोष होता है।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन उनचालीस उनचालीस में बोला गया है कि नगन धातु इलेक्ट्रोड दानेदार फ्लक्स की आवश्यकता किस वेल्डिंग विधि द्वारा पड़ती है। इन नगन जो दिया है इसका ये हिंदी में दिया है, एकदम ठेठ भाषा में दिया है नगन। यहाँ होता है नॉन कोटेड इलेक्ट्रोड, मतलब बिना परत चढ़ा हुआ इलेक्ट्रोड। तो बिना जो समय आर्क वेल्डिंग होता है उसमें जो इलेक्ट्रोड होता है, कौन सा इलेक्ट्रोड काम आता है उसमें? देखिए उसमें फ्लक्स चढ़ा हुआ इलेक्ट्रोड काम नहीं होता है, उसमें नॉन कोटेड इलेक्ट्रोड काम आता है। जैसे कि बात करेंगे इसमें दिया हुआ है कि ए नंबर में दिया है मिंग वेल्डिंग में, मिक वेल्डिंग में, और दूसरा स्टड वेल्डिंग में, तीसरा समय आर्क वेल्डिंग में, दूसरा टिक वेल्डिंग में। देखिए जो नॉन कोटेड इलेक्ट्रोड होता है, मतलब बिना परत चढ़ा हुआ, तो वो होता है समय आर्क वेल्डिंग में ही काम आता है फ्लक्स के रूप में। तो ये समय आर्क वेल्डिंग हो जाएगा इसका राइट आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि उष्मा के प्रभाव से धातुओं में डैश परिवर्तन होता है। उष्मा के प्रभाव से डैश धातुओं का परिवर्तन होता है। तो इसमें उष्मा के डैश की धातुओं से परिवर्तन होता है, तापमान, आयतन अथवा ये सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका तो राइट आंसर हो जाएगा, ये सभी तापमान भी, आयतन भी, अवस्था में सब धातुओं में परिवर्तन होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि धातु कार्यखंडों पर की जाने वाली प्रारंभिक वेल्डिंग है। धातुओं पर किए जाने वाले कार्यखंड पर प्रारंभिक वेल्डिंग है। तो जो प्रारंभिक वेल्डिंग होता है वो क्या होता है? अपहीलिंग वेल्डिंग होता है, स्टड वेल्डिंग होता है, टैक वेल्डिंग होता है या घर्षण वेल्डिंग होता है। तो जो कार्यखंडों पर किए जाने वाले प्रारंभिक वेल्डिंग होता है वो होता है मेरा टैक वेल्डिंग। स्टड वेल्डिंग में नहीं होता, अपहील नहीं होता, घर्षण भी नहीं होता। Option number C the right answer हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि गैस वेल्डिंग के लिए अपेक्षित ऑक्सीजन और एसिट्रीन का अनुपात होता है। जो इसका अनुपात होता है एसिट्रीन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या होता है? तो इसका जो अनुपात होता है वो हो जाएगा आपका एक पॉइंट दो है कि एक एक अनुपात एक है या एक अनुपात तीन है या दो अनुपात एक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो एक अनुपात एक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ऑक्सीजन और एसिट्रीन, ऑक्सीजन और एसिट्रीन जो होता है वो दोनों सेम होता है, एक अनुपात एक आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन में पूछा गया कि इलेक्ट्रोड पर परत चढ़ाने के लिए प्रयुक्त पदार्थ कहलाता है। इलेक्ट्रोड पर जो परत चढ़ाता है उसका जो चढ़ाने के लिए प्रयुक्त पदार्थ क्या है? तो इसमें है पॉजिटिव परत, बाइंडर परत, स्लैग या फ्लक्स। तो इसमें क्या चढ़ाते हैं इलेक्ट्रोड पर हम लोग क्या चढ़ाते हैं? फ्लक्स, फ्लक्स चढ़ाते हैं। क्या चढ़ाते हैं? फ्लक्स चढ़ाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इसमें बोला गया कि ऑक्सीजन सिलेंडर रेगुलेटर में टी प्रकार का थ्रेड होता है। जो ऑक्सीजन सिलेंडर होता है उसमें टी प्रकार का थ्रेड होता है। कैसे थ्रेड होता है? टी पर, टी प्रकार का थ्रेड कटा हुआ होता है। तो इसका जो ऑप्शन देखते हैं क्या क्या है, इसमें ऑप्शन दिया हुआ है एक्स में बाएं हाथ या सी नंबर दोनों हाथ या दायां हाथ। तो इसमें जो होता है ऑक्सीजन सिलेंडर में उसमें कैसा थ्रेड कटा हुआ होता है, लेफ्ट टू राइट की राइट टू लेफ्ट कैसा कटा हुआ होता है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, the right answer, दायां हाथ। कैसा? दायां हाथ, तो राइट हो जाएगा, राइट हैंड। तो आप देखते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। तो जो जो मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलिएगा। और अपना व्हाट्सअप के स्टेटस में ज़रूर मतलब स्टेटस डालिएगा। अब मिलते हैं, आज हम क्लास सारा क्लास आज हम लेंगे, तो आज हम नेक्स्ट क्लास आपको देंगे दो बजे के बाद। चलते हैं नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। इतना के लिए जय हिंद, जय भारत।